तो डीमोटिवेट बिल्कुल नहीं होना है। अगर कहीं पर कोई भी अपॉर्चुनिटी है तो आप ये मानकर चलिए कि वो अपॉर्चुनिटी केवल और केवल आपके लिए है, तब आप एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू कर पाएंगे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. CSIR NET exam के लिए न्यूज़ बहुत ही अच्छी आ चुकी है कि CSIR NET का एग्जाम 29 जनवरी 2022 को होगा। आप सभी स्टूडेंट बहुत ही लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि आखिर ये एग्जाम होगा कब, तो अब इस एग्जाम की डेट भी आ चुकी है और साथ ही साथ एक अच्छी खबर कि साल 2022 में ये एग्जाम तीन बार होने वाला है। तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दिया है क्योंकि लगभग दो महीने का समय हमारे पास है, इस एग्जाम को क्रैक इस बार ही करना है। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कि एक मोटिवेशन नहीं मिल पा रहा है, एक एनर्जी लेवल उनमें नहीं आ पा रहा है कि आखिर हम इस एग्जाम की प्रिपरेशन क्यों करें। तो आज का ये वीडियो आप जरूर देखिएगा, इस वीडियो से आपको एक मोटिवेशन मिलेगा कि आखिर CSIR NET chemical science अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आगे चलकर आपके लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज होने वाली है। अपना रियल लाइफ एक्सपीरियंस यहां पर शेयर करूंगा। इंडस्ट्री में मैंने कई सारे ऐसे मेरे कलीग थे जो कि CSIR NET exam crack करने के बाद, टॉप इंस्टीट्यूट से पीएचडी करने के बाद अभी वो क्या कर रहे हैं, कैसे उनकी ग्रोथ हुई, सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आप एमएससी केमिस्ट्री के स्टूडेंट हैं तो ट्वेल्थ में आपके बायो होगी या मैथ्स होगी। अगर आपके बायो थी तो जरूर आपने प्री मेडिकल का एग्जाम दिया होगा और वहां पर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। अगर आपके मैथ्स होगी तो आपने आईआईटी का एग्जाम या कोई भी इंजीनियरिंग एंट्रेंस जरूर दिया होगा, वहां पर भी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। अब वहां से जो मैथ्स के स्टूडेंट थे वो कई सारे स्टूडेंट तो बीटेक करने चले गए, बहुत सारे ने बीएससी कर ली, और जो ट्वेल्थ में जिनके बायो थी उनमें से भी कई सारे स्टूडेंट कोई बी फार्मा में चला गया और कुछ थे जो बीएससी में आ गए। इसके अलावा कुछ ने और कोई दूसरा कैरियर ऑप्शन लिया। तो अब जब आपने बीएससी कर ली उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट ने जैम का एग्जाम दिया, जैम में भी सिलेक्शन नहीं हुआ। अब आपके पास, जबकि आप एमएससी कर रहे हैं, एमएससी केमिस्ट्री पास आउट हो चुके हैं, आपके पास एक मौका है कि पुरानी सारी असफलताओं को दूर करके एक नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने का। CSIR NET जो कि एक नेशनल लेवल का एग्जाम है, अगर आप वो क्रैक कर लेते हो तो आपकी पुरानी सारी असफलताएं दूर हो जाएगी और आप भी उन चुनिंदा स्टूडेंट की श्रेणी में आ जाओगे जिन्होंने कि एक नेशनल लेवल का एग्जाम क्लियर किया। क्या ये मोटिवेशन कुछ कम है क्या? अगर आपको ये भी कम लग रहा है, आगे इस वीडियो में और भी आपको मोटिवेशन मिलेगा कि क्यों आपको CSIR NET का एग्जाम क्रैक करना चाहिए। CSIR NET के एग्जाम में एक होता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप जो कि टॉप रैंकर्स को मिलता है, और एक होता है Lectureship. अब अगर मैं यहां पर बात करूंगा कि आप अगर CSIR NET JRF clear कर लेते हैं, क्योंकि हम यही बात करेंगे कि आप एक टॉप रैंकर्स हैं और आप जरूर टॉप रैंक में आएंगे, तो आप अगर CSIR NET JRF का एग्जाम क्लियर कर लेते हैं तो आगे आपके लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज रहेगी, स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड, CSIR NET JRF को एग्जाम को अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो JRF का मतलब है जूनियर रिसर्च फेलोशिप।
आप JRF क्लियर करने के बाद किसी भी टॉप इंस्टीट्यूट में, वो चाहे आईआईटी हो, आईआईएससी हो, एनसीएल हो या कोई भी टॉप इंस्टीट्यूट जो कि पीएचडी करवाता है केमिस्ट्री में, आप वहां पर एडमिशन ले सकते हैं, वहां से पीएचडी कर सकते हैं with a handsome amount of fellowship. वो फेलोशिप कितनी है तो करंटली अभी 31,000 प्लस एचआरए आपको मिलता है। एक बहुत ही अच्छी खासी हैंडसम अमाउंट ऑफ सैलरी आपको टू इयर्स तक thirty one thousand rupees per month. इसके साथ ही कुछ एनुअल कंटिजेंसी ग्रांट भी होता है और साथ ही साथ आफ्टर टू इयर्स ये आपकी जो JRF है वो कन्वर्ट हो जाती है एसआरएफ में। 35,000 प्लस एचआरए आपको अगले तीन साल तक मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कि एमएससी के बाद अगर आप कोई भी जॉब ज्वाइन करेंगे प्राइवेट इंडस्ट्री में आपको इतना पैसा कहीं नहीं मिलेगा। एक ये मोटिवेशन, साथ ही साथ जो दूसरा मोटिवेशन है कि आप जो सबसे प्रेस्टीजियस, सबसे रेप्यूटेड जो डिग्री होती है, डिग्री में जो सबसे ऊंची डिग्री हम जिसे कहते हैं वो होती है पीएचडी, डॉक्टर ऑफ फिलोसॉफी। आपके नाम के आगे डॉक्टर लगेगा। क्या ये किसी मोटिवेशन से कम है? आप शिक्षा के क्षेत्र में, आप रसायन के क्षेत्र में सबसे ऊंची डिग्री लेने जा रहे हैं, क्या ये किसी मोटिवेशन से कम है? जी नहीं, ये एक बहुत बड़ा मोटिवेशन है। आप टॉप इंस्टीट्यूट से पीएचडी करेंगे, आपका जो नेटवर्क बनेगा, आपके साथ में जो बहुत सारे लोग होंगे जो कि उस समय पीएचडी कर रहे हैं, आपके सीनियर्स होंगे, आपका एक बहुत अच्छा नेटवर्क बन जाएगा, आपकी केमिस्ट्री पर बहुत अच्छी कमांड हो जाएगी, आपका रिसर्च एप्टीट्यूड यहाँ पर डेवलप हो जाएगा और कई सारी जो मैनेजरियल स्किल्स है वो भी आप वहां से ही सीखना स्टार्ट कर दोगे। आप में एक लीडरशिप क्वालिटी वहां से डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगी। आप ये सीख जाओगे कि चीज़ों को कैसे मैनेज करना है। ये बहुत सारी जो छोटी छोटी बारीक चीज़ें हैं जो कि आगे चलकर आपके कैरियर में आपको हेल्प करेगी, आप तमाम ये सारी चीज़ें वहां पर सीख जाओगे। अब यहाँ पर बहुत से लोग आपको डिमोटिवेट करेंगे कि अरे India में पाँच साल में पीएचडी होती है, आगे चलकर कुछ भी नहीं है, कोई जॉब नहीं है, ये नहीं है। तो फ्रेंड्स आप मुझे बताइए कि क्या India में कोई भी ऐसा एग्जाम है जहां पर कि ऐसा हो कि सौ सीट है, कि सौ आगे चलकर वैकेंसीज हैं और सौ ही लोग अप्लाई करें? ऐसा कहीं पर भी नहीं है। कंपटीशन हर जगह है, कोई ऐसा फील्ड नहीं है जहां कंपटीशन नहीं है। तो डीमोटिवेट बिल्कुल नहीं होना है। अगर कहीं पर कोई भी अपॉर्चुनिटी है तो आप ये मानकर चलिए कि वो अपॉर्चुनिटी केवल और केवल आपके लिए है, तब आप एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू कर पाएंगे। तो ये सब बातें किसी मोटिवेशन से कम नहीं है। आपको एक बहुत अच्छी फेलोशिप मिलेगी पाँच सालों तक। इसके साथ साथ आप जब आफ्टर फाइव इयर्स आप पीएचडी कंप्लीट कर लेंगे तो ये एक बहुत बड़ी डिग्री है। आने वाले समय में आपको पता है फ्रेंड्स कि किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप as a assistant professor recruit होना चाहते हैं तो आपके पास पीएचडी का होना जरूरी है। और साथ ही साथ मैंने फ्रेंड्स इंडस्ट्रीज में देखा है कि बहुत सारी जो अच्छी अच्छी इंडस्ट्रीज हैं, जो केमिकल इंडस्ट्रीज हैं, सीआरओ इंडस्ट्रीज हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज हैं, एग्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज है जहां पर कि केमिस्ट्री बेस्ड वर्क होता है, वहां पर पीएचडीज को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल रही है, अच्छा सैलरी पैकेज मिल रहा है और साथ ही साथ आप इंडस्ट्रीज में जो टॉप मैनेजरियल पोजीशंस होती है, डायरेक्टर्स होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, चीफ साइंटिफिक ऑफिसर, सीएसओज होते हैं, ये सभी पीएचडीज होते हैं, पोस्ट डॉक्टरेट होते हैं। तो आपकी जो एजुकेशन है वो कहीं भी वेस्ट नहीं जाने वाली है। आपको इंडस्ट्रीज में जो अपॉर्चुनिटी मिलेगी वो बहुत ही अच्छी मिलेगी और साथ ही साथ आपकी जो ग्रोथ होगी वो बहुत फास्ट होगी। अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे डिमोटिवेट हो जाते हैं कि सर जब हम एमएससी के बाद पीएचडी करेंगे पाँच साल लग जाएंगे, लेकिन हमारा जो साथी था जिसने कि सिर्फ एमएससी की इंडस्ट्री में जॉब किया तो पाँच साल बाद हमारी सैलरी तो उससे भी कम होगी या उसके इक्विवेलेंट होगी, तो हम पीएचडी क्यों करें। फ्रेंड्स, एक बात आप ध्यान रखिएगा कि आपकी जो ग्रोथ होगी वो बहुत ही फास्ट होगी एज कंपेयर टू एमएससी, क्योंकि ये बहुत ही यूनिवर्सल ट्रूथ है। आप खुद देखिए कि अगर आपके पास एक हायर डिग्री है तो आपको डेफिनेटली बहुत जगह बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज एक्स्ट्रा मिलेगी, आपकी ग्रोथ अच्छी होगी और बहुत ही फास्ट ग्रोथ होगी। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये भी अपने आप में एक मोटिवेशन है। साथ ही साथ आप जब पीएचडी करते हैं तो आपका एक बहुत अच्छा नेटवर्क बन जाता है और वो नेटवर्क आपको हेल्प कहाँ करता है, आपको हेल्प करता है वो पोस्ट डॉक्टरेट की पोजीशंस में भी। अब सपोज कीजिए कि आपका जो गाइड है उनके नेटवर्क अच्छे हैं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में, तो हो सकता है कि आपको बहुत ही ईजिली कोई अच्छी पोस्ट डॉक्टरेट मिल जाए और पोस्ट डॉक्टरेट में आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस फॉरेन की यूनिवर्सिटी में मिलेगा। तो ये किसी मोटिवेशन से कम नहीं है। अपॉर्चुनिटी बहुत सारी होती है, लेकिन हम बहुत जल्दी डीमोटिवेट हो जाते हैं। अब हमने शुरू किया था CSIR NET exam की प्रिपरेशन से और हम पहुंच चुके हैं पोस्ट डॉक्टरेट तक। तो आप समझ सकते हैं सफर लंबा है। मैं ये नहीं कहता कि आपको ओवरनाइट सक्सेस मिलेगी, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं। सक्सेस में आपको टाइम लगेगा, लेकिन जो सक्सेस है वो धीरे-धीरे मिलेगी और हमेशा ये जो सक्सेस होती है ये लंबे समय तक रहती है। तो आपको ये जो पूरा पीरियड है एमएससी से लेकर पोस्ट डॉक्टरेट तक, जिसमें कि CSIR NET exam की प्रिपरेशन आ गई, आपकी पीएचडी आ गई और उसके बाद आपकी पोस्ट डॉक्टरेट, ये बहुत कुछ सिखा देगी। और जब आप इंडस्ट्री में किसी भी एकेडमिक में ज्वाइन करोगे तो आप बहुत ही मैच्योर होगे, आपकी जो स्किल्स है वो बहुत ही हाई होगी और आपकी ग्रोथ की चांसेस भी बहुत ही अच्छे होंगे। तो I hope ऐसे स्टूडेंट जो कि CSIR NET exam की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, आप अगर एमएससी केमिस्ट्री के स्टूडेंट हैं या एमएससी केमिस्ट्री पास आउट हो चुके हैं, या आप अगर अभी बीएससी केमिस्ट्री कर रहे हैं और मेरा वीडियो देख रहे हैं और आप अगर अभी यहां तक पहुंच चुके हैं, अगर अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, दैट मीन्स आप कहीं ना कहीं CSIR NET exam आपका एक पैशन है, आप इसे क्रैक करना चाहते हैं, लेकिन वो मोटिवेशन आपको नहीं मिल पा रहा था। तो इस वीडियो को यहां तक अगर आपने देख लिया तो आप में वो मोटिवेशन आ चुका होगा, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं, और आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे। हो सकता है कि सक्सेस आपको एक ही चांस में ना मिले, लेकिन अगर आप पूरे एफर्ट के साथ प्रिपरेशन करोगे तो डेफिनेटली आप सक्सेस होगे। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम।